कि रहने के लिए रहने के लिए पढ़ने के लिए रोने के लिए हो पढ़ोगे नहीं कहां बढ़ियस पढ़ोगे तुम अभी तो पढ़ी नहीं रहे हो तुम जो है फोड़ा सा पढ़े हो फिर घर जाने के लिए रो रहे हो जाओगे बाहर तो कोई पकड लेगा तो क्या करोगे कौन घुम रहा है बताओ गाड़ी से हम जाएंगे तो गाड़ी हम चलाएंगे तो कैसे उसको हम मारेंगे मारेंगे तो मेरे पास क्या रहेगा हम तो गाड़ी चलाएंगे तो कैसे मारेंगे उसको कैसे दंडा दोनों हाथ से तो हम गारी चलाएंगे तो डंडा कैसे पकड़ेंगे कैसे घर चले जाएंगे और रास्ता में बैठा हुआ है वही जो है बच्चा चोर वाला बैठा है हमसे कर रहा था ना कि जो है इधर से कोई भी बच्चे आएगा तो हम उसको पकड़ के जाओ सब लोग गाउं में हला कर रहे है किडिनी चोर वाला आया है बच्चा पकड़ने वाला तो अब क्या करें बताओ अकेले चल जाओगे और किडिनी का लेगा तुम्हारा पेट फाड़ देगा तब क्या करोगे कहां से डंड़ होगे तुमको ऐसे ही पकड़ लेगा हाथ पकड़ के बोरा में डाल लेगा तब क्या करोगे किडिनी चोर वाले आये हैं बच्चो बाहर जाओगे तब ना कैसे जाओगे भी पापा आये नहीं तुम्हारे फोन तो किये हैं तो आएंगे ना तब जाओगे चलो पढ़ लो और पढ़ लो थोड़ा सा नहीं पढ़ोगे अच्छे बच्चे बन गए हो नहीं और अच्छे बच्चे बन जाओ पढ़ करके कुछ आ रहा है कुछ भी नहीं आ रहा है तुम्हें पढ़ने लिए नहीं आगा तुम क्या बनोगे पढ़ करके अच्छे बच्चे नहीं बनोगे क्यों नहीं अच्छे बच्चे बनते ना कौन कहता है इसा नहीं पढ़ोगे तो ममी बोलती है ना तुम नहीं न बोलोगे ममी है इसलिए बोलती है तो बच्चे नहीं न बोलते हैं बच्चे बोलते हैं हम अच्छे बच्चे बनेंगे पढ़ करके हम क्या बनोगे अच्छे बच्चे बनोगे तो डॉक्टर भी बनना है इंजिनियर बनोगे इंजिनियर नहीं बनोगे डॉक्टर भी नहीं बनोगे तो क्या करोगे बकरी चराओंगे बकरी क्या करोगे चरा के बकरी चराओंगे तो बकरी कहां से आएगा कहां से खर दोगे तो पैसार चाहिए नहीं हां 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 तो उसके घर से तो उसके घर से कैसे खर दोगे पैसा चाहिए ना उसके घर तो कैसे खर दोगे पैसा चाहिए ना खरी दने के लिए इतना सारा पैसा कहां से आएगा तो पापा देखो पढ़े हैं तो कमा रहे हैं और तुम नहीं पढ़ोगे नहीं देते हैं इसलिए न तो कह रहे हैं कि तुम पढ़ लोगे तो तुम कमाओगे तो तुम पैसा अपने पास रखोगे ना बोलो तुम पैसा कैसे कमाओगे तो तुम यह बताओ अगर तुम नहीं पढ़ोगे तो तुम पैसा कैसे कमाओगे कैसे और कैसे खर दोगे जो बकरी चराओगे कह रहे हो तो बकरी कैसे खर दोगे पैसा तो है नहीं तो खरीद साइकल खरीद लेना बकरी क्यों खर दोगे पैसे खर दोगे तुमको काना रो जाएगा पढ़ेगा रोएगा नहीं तो हम साइकल खरीद देंगे और तुम कह रहे हो बकरी खरीद देंगे साइकल खर दोगे क्यों पढ़ोगे तो पापा साइकल खरीद देंगे पकरी क्या करोगे क्यों अच्छे बच्चे बनते हैं ना पढ़ करके और रोते हैं क्यों अच्छे बन गए अच्छे बन गयो ना तो रो मात तो घार तो हम देखे हैं लेकिन हमको पकड़ लेगा तो देखे तो नहीं है और मालों तो हम देखे नहीं है और हमको सबसे डर तो है कि हमको वाया है कीडिनी चोर पकड़ लेगा तो हमको पकड़ लेगा मेरा फोन भी छीन लेगा तब क्या करेंगे किस चीशन मारेंगे तो हां से मारेंगे तब हमको पकड़ करके मेरा फेट काटके कीडिने निकाल लेगा तब क्या करेंगे कैसे डंडा मारेंगे हम BEamis गाड़ी चलाएंगे तो दोनों हां से गाड़ी पकड़ेंगे, तो डंडा कैसे चलाएंगे उसको, डंडा अपने दिग में धोल जेगा, तो कैसे निकालेंगे, जब तक हम निकालेंगे, तब तक हमको काड़ देगा, मेरा गला काड़ देगा, मेरा फेट पाड़ देगा, किडिनी निकाल लेगा, कहा है वो किडिनी चोर है ना यहां बहुत खतरनाक है वो इसलिए बच्चों को हम जाने नहीं देते है गेट बंद कर देते हैं और तुम रो रहे हो गई किडिनी चोर आया था ना एक बर बच्चों को उठा ले गया उठा ले गया तो उनको भी जाना चाहिए उसके घर जाएंगे उसके घर जाओगे अरी बाप बादो तुम्हारा भी सब ना पेट ऐसे पाड़ेगा और सब किडिनी निकाल लेगा सब पेट में से तब क्या करोगे पढ़ोगे नहीं पढ़ लो चलो थोड़ा सा और पढ़ा जाएगा अभी तो थोड़ा ही सा लिखे हो तुम जो है पुरा लिखे नहीं और रोने लगे तुम जो है तुम पढ़ोगे लिखोगे ना पढ़ोगे लिखोगे तभी न तुम डाक्टर इंजिनियर बनोगे रोगे तो कैसे बनोगे तुम पढ़ना तो हमको सुई लगा देना खाना खाने के लिए क्या खिलाओगे हम तो अपने घर कुछी भी खाले तुम बढ़िया क्या खिलाओगे तो हम तुम्हारे घर तब छोड़ देंगे क्या खाते हैं क्या खाते हैं तो बताएं हम अब को छोड़ देंगे तो हमको क्या खिलाओगे तो हमको क्या खिलाओगे चांव पावब रसबुल्ला खालेते हैं खिलाओग या ओ